तो बच्चों, आपने देखा कि व्यक्तिगत श्रेणी में माध्यिका की गणना समपद और विषम पद दोनों ही पदों में किस प्रकार की जाती है। ये तो थी व्यक्तिगत श्रेणी जहाँ पे सिर्फ पद मूल्य थे, यहाँ किसी प्रकार की आवृत्ति नहीं थी। सोचिए, जब पद मूल्य के साथ आवृत्ति भी आ जाए तो माध्यिका की गणना किस प्रकार की जाएगी और वो श्रेणी कौन सी होगी? निश्चित ही वो खंडित श्रेणी होगी, क्योंकि हमने अपनी पिछली कक्षा में पढ़ा है पद मूल्य के साथ जब आवृत्ति शामिल हो तो वह खंडित श्रेणी का प्रश्न होता है। खंडित श्रेणी से माध्यिका की गणना करते समय हमें उन्हें आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना होगा और साथ ही उनकी आवृत्तियों को हमें संचयी आवृत्ति में परिवर्तित करना होगा और उसके आधार पर ही हम माध्यिका की गणना कर सकेंगे। तो आइए देखते हैं खंडित श्रेणी में माध्यिका की गणना किस प्रकार की जाती है। खंडित श्रेणी में माध्यिका की गणना। स्टेप वन, पद मूल्यों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करेंगे। स्टेप टू, आवृत्तियों के आधार पर उनकी संचयी आवृत्ति ज्ञात कर लेंगे। स्टेप थ्री, सूत्र m equal to n plus one upon two step, जहां m equal to माध्यिका और n equal to पदों की संख्या होगी। निम्न समंकों से माध्यिका की गणना कीजिए। X four three two five seven six, F two seven four three six one. इस सारणी के आधार पे हम एक टेबल बना लेंगे जिसमें हम एक तरफ x की वैल्यू लिखेंगे और एक तरफ f की वैल्यू लिखेंगे। क्योंकि ये खंडित श्रेणी का प्रश्न है तो इसके लिए हमको CF की ज़रूरत होगी, तो हम f के आधार पे पहले CF ज्ञात कर लेंगे। CF में हमारा सबसे पहले आएगा four, four plus seven equal to eleven, eleven plus two thirteen, thirteen plus three sixteen, sixteen plus one seventeen, seventeen plus six twenty three. तो यहाँ पे n हमने 23 ज्ञात कर लिया है। अब हम इसके आधार पर एक फॉर्मूला पुट करेंगे और उसमें n की वैल्यू रखेंगे। तो देखते हैं फॉर्मूला है हमारा m equal to n plus one upon two step, m equal to n की वैल्यू रखेंगे हम, n हमने 23 वहाँ पे ज्ञात कर लिया था, 23 plus one upon two step. तो यहाँ हमको m equal to 24 upon two step प्राप्त हो गया है, जिसके आधार पर हमने m की वैल्यू निकाली है। तो m आया है यहाँ पे M equal to twelfth step. आइए सारणी में देखते हैं ट्वेल्थ स्टेप जो है वो किस सीएफ में सम्मिलित है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि ट्वेल्व जो है वो थर्टीन में सम्मिलित है, तो इसके सामने का पद मूल्य देखेंगे हम, मतलब एक्स वैल्यू देखेंगे जो कि फोर है, तो यहाँ हमारा MEDIAN जो है वो फोर होगा।